Hello friend, Neena education की आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज से हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए जो JPSC के कंबाइन एग्ज़ाम होने वाला है। मैंने काफ़ी समय पहले से आप लोगों को पढ़ाना बताना शुरू कर दिया था। मैं चाहती हूँ कि सभी का, आप सभी मेरे जितने भी मित्र हैं सभी का एक जस्ट रिवीजन हो जाए। जैसे कि ये द्वितीय पत्र है, द्वितीय पत्र झारखंड सामान्य अध्ययन का होगा पीटी के लिए। पीटी एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को बताऊंगी, रिवीजन करवाऊंगी। सब मैंने पहले भी बताया है, डिटेल से भी बताया है। पीटी और मेंस के लिए अलग अलग क्लासेस मैंने दी हैं, आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो ये दूसरा पत्र जो पीटी एग्ज़ाम में पूछा जाएगा, इसमें केवल झारखंड से प्रश्न आएंगे। झारखंड का इतिहास, भूगोल, अर्थव्यवस्था, झारखंड का सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर्स इत्यादि बहुत सारे प्रश्न हैं जो केवल झारखंड से होंगे। और जैसा कि मैंने आप लोगों को सिलेबस में बताया था किस खंड से कितना प्रश्न आएगा, तो आप लोग सिलेबस वाली क्लासेस को देख लें। यहाँ पर झारखंड के इतिहास से पीटी में आठ प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें कि सबसे पहले जो हम लोगों का टॉपिक है वो मुंडा शासन व्यवस्था है। तो चलिए एक रिवीजन कर लेते हैं मुंडा शासन व्यवस्था के बारे में। मुंडा झारखंड में कोलेरियन समूह की एक सशक्त शक्तिशाली जनजाति है। बहुत ही शक्तिशाली जनजाति कही जाती है मुंडा। इनका शारीरिक गठन बहुत ही अलग होता है, बहुत ही सशक्त होता है। अगर इनकी प्रजाति की बात की जाए तो ये प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड हैं और निवास अगर इनका देखें तो विशेषकर झारखंड के रांची, खूंटी, हजारीबाग, गुमला, सिमडेगा, गिरिडीह, सिंहभूम और संथाल परगना है। तो निवास स्थान से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। भाषा इनकी मुंडारी है और जो ये जनजाति होती है ये अपनी भाषा को होडो जगर भी कहते हैं। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यहाँ से मुंडारी या होडो जगर दोनों में से कुछ भी पूछा जाए तो ये इनकी भाषा है। नॉर्मली मुंडारी कहा जाता है, बट जो मुंडा जनजाति है वो खुद की अपनी भाषा को होडो जगर कहते हैं। विशेष स्थल इनका तीन होता है। तीन प्रकार के ऐसे स्थल हैं जो इस जनजाति में बहुत ही विशेष स्थान रखते हैं। सरना, अखड़ा और शासन। जहाँ पर ग्राम देवता का निवास होता है वो स्थान सरना कहलाता है। जहाँ पर पंचायतों की बैठक होती है, किसी प्रकार का उत्सव का आयोजन होता है, नृत्य होते हैं, वो अखड़ा कहलाता है। और जो समाधि स्थल होता है वो शासन कहलाता है और उस पर जो पत्थर रखा जाता है समाधि स्थल पर उसे शासन दिरी कहते हैं। तो शासन दिरी किसे कहते हैं ये प्रश्न भी पूछा गया है। अब हम लोग देखते हैं इनके युवा गृह के बारे में। तो मुंडा जनजाति का जो युवा गृह होता है उसे गीती ओड़ा कहते हैं।
कि अलग अलग जनजातियों में युवा गृह का नाम अलग अलग है और प्रश्न पूछा जाता है। जैसे मुंडा जनजाति का जो युवा गृह है वो गीती ओड़ा कहलाता है। तो इसी प्रकार से उरांव का अलग है, संथाल का अलग है तो मैं आप लोगों को रिवाइज कराते जाऊंगी। कृषि कार्य इनका क्या होता है? तो आजीविका के लिए अधिकतर ये वनों की साफ सफाई कर उस स्थान को कृषि के लिए योग्य बना देते हैं। उनके जो खेत बनाए गए होते हैं उन्हें खूट कट्टी खेत कहते हैं। उनका बनाया गया गांव खूट कट्टी गांव कहलाता है। खेत बनाने वाला अर्थात जो हेड होता है वो खूंट कट्टीदार कहलाता है। खूंट क्या होता है? तो खूंट एक परिवार होता है। वो परिवार जो जमीन को तैयार करता है खेती के लिए और वहाँ पर एक गांव को बसाता है। प्रत्येक खूंट अपने जंगल और जमीन का मालिक होता है। तो संथाल पर ये झारखंड के इस क्षेत्र में यहाँ के ज़मीनों से संबंधित ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। मुंडा जनजातियों में प्रत्येक गांव का एक पंचायत भी होता है। पंचायत के जो प्रमुख होते हैं वो मुंडा कहलाते हैं। कई ग्राम पंचायत या गांवों को मिलाकर एक पट्टी बनती है, जिसका प्रमुख मानकी होता है। गांव की एक पट्टी बनाई जाती है और उस पट्टी का प्रमुख मानकी होता है। सिंपली पंचायत का प्रमुख मुंडा होता है। कई पंचायतों को मिलाकर एक पट्टी बनती है और उसका जो हेड होता है वो मानकी होता है। अब कई पट्टियों को मिलाकर पढ़ा बनता है, जिसका प्रमुख पढ़ा राजा होता है। पढ़ा का एक पंचायत होता है, अर्थात पढ़ा अलग अलग जो होते हैं उनका भी एक पंचायत होता है। बहुत सारे गांवों को मिलाकर एक एक पढ़ा पंचायत होती है और विभिन्न पढ़ा पंचायतों को मिलाकर भी एक पंचायत बनती है। पढ़ा पंचायत में पांच प्रमुख अधिकारी होते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। कौन कौन होते हैं? दीवान, ठाकुर, पांडे, कर्ता और लाल। यहाँ से प्रश्न आता है। ये सभी पद वंशानुगत होते हैं, लेकिन पढ़ा राजा का जो पद होता है वो वंशानुगत नहीं होता, उसका चुनाव होता है। मुंडा मानकी पढ़ा सरदार की प्रशासनिक व्यवस्था भारत की प्रथम गणतांत्रिक व्यवस्था कहलाती है। ये बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। ये पहली वो व्यवस्था है जो कि मुंडा मानकी पढ़ा सरदार की प्रशासनिक व्यवस्था है। एक प्रशासन के रूप में काम करने की गणतांत्रिक व्यवस्था सबसे पहली मुंडा की ही रही। इस पंचायत में सीमा विवाद, आपसी झगड़ों का निपटारा या फिर अन्य प्रकार के जो विवाद होते रहे उनका निपटारा होता है इसमें। तो ये थी आज की क्लास जिसमें कि हम लोगों ने मुंडा शासन व्यवस्था के अकॉर्डिंग सब कुछ जाना। ये एक रिवीजन क्लास थी। नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें मैं आप लोगों को नागवंशी शासन व्यवस्था का रिवीजन कराऊंगी।
आप लोगों को भी एक बार रिवाइज हो जाएगा, याद आ जाएगा। आप लोग पिछली क्लासेस को भी देख सकते हैं और चाहें तो आप लोग नोट भी कर सकते हैं और अपने कीमती सुझाव मुझे दे सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद।